सेमेटिक मैनेजर टुट्रियल के एस सीरीज में आज हमारा दूसरा वडियो है इस वीडियो में हम आज बेसिक्स प्रोग्रामिंग सब्सक्र देखेंगे जो कि सिमेटिक मैनेजर में या किसी भी सिमेश के प्रोग्रामिंग में अगिवर्ज होता है तो बेसिकली अगर हम TLC क हमेशा dua program रहे हैं से, एक होता है कि उसका खुट का आप्डिंग सिस्टिम और दूसरा प्रोटिंग सिस्टिम one is user program एडेन सिस्टिम हमें क्या रहता हैं,يعर को कहया है तो error handling या फिर restart handling रहता है राक कि अपडेट आप्डेट आप आप व्सास इमेज for input and output या फिर memory organization या फिर connection with other devices या with programming devices तो यह सब जो है वो operating system अब्ला करता है और दूसरा जो रहता है हो user program user program मतलब हम जो ladder logic या function block में हम जो खुद program create करते है तो उसे बोलता है user program ये दो program हमेशा CPU में रहन होते है तो अगर हम user program का basic structure देखी है तो उसमें include होता है हमारा OB जो की organization block कहते है इसके बात होता है functions FC function block FB shared data block या फिर global data block इसको DB कहते है और instant data block जो की automatically create होता है जब हम SD को call करते है उसके साथ रहते है system function system function block और user defined data type और अर्गराशन block दे बतन करता है interface between offering system and user program तो कभी भी program जब च्यान होता है तो वो हमेशा OB में च्यान होता है OBS के भी different types है जैसे main OB जिसे OB1 कहते है तो यह जो OB1 है यह हमेशा cyclicary attribute होता है तो हमेशा program जब ELP scan करता है तो वो cyclicary scan करता है जो OB1 में scan करता है तो वहाँ से वो main program scan होता है और उसमें अगर हमने कुछ FB या FB call किये होंगे तो वो वहाँ से FC में या FB में जब करके वहाँ का program execute करके फिर से cyclic OB1 में या फिर OB1 में वो program execute करता है उससे के साथ अलग-अलग interrupts के भी OB रहता है जैसे OB30, OB31, OB32 यह जो है cyclic interrupt है cyclic interrupt मतलब एक specific time के बाद हमेशा OB execute होता है और उनमें जो program दिखा हुआ है वो run होता है उसे के साथ time of day interrupt रहता है time delay interrupt रहता है यह फिर हम hardware interrupt रहता है यह जिसी की OB40, OB41, OB42 यह फिल synchronous cyclic interrupt रहता है जिसी OB61, OB62 redundancy error की OB यह है जैसे OB70 है अर्सिंक्रोनस error की OB है background cycle की OB है starter OB जो की OB 100 है मतलब यह जब PLC off होकी जब first time on होता है तो initially जो OB रहन होता है तो OB 100 होता है जो हम starter OB कहता है तो यह बहुत तरह OB है जो हम अपने जरुरत की साथ से हम इनको call करते हैं और इनमें हसार program लिखते हैं function में क्या रहता है जो की हम FC को हम OB में call करते है क्योंकि FC अगर हमने OB में call ने किया तो इसमें से प्रोग्राम लिखावा है वो execute नहीं होगा तो इसे हमें FC में call करना पड़ता है FB में भी हम same ladder logic या FBD use करते है इसमें हम program लिखते है लेकिन FC और FB में basic difference यह है की या उसको किसी other programs में use कर सकते है FC में static memory नहीं रहती है इसमें सिर्फ temporary memory रहती है shared DB मतलब suppose हमारे program में बहुत सारी memory यूज़ होने वाली है तो हम सभी memory bits यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि memory bits का कुछ limitation रहता है हर एक TPA के हिजाफ से तो हम क्या करते है कि अलग-अलग DBs create करते है जिसे हम data blocks करते है तो उसमें हमारे जरुट की हिसाब से हम data define करते है जैसे हमें कुछ integers चाहिए कुछ bits चाहिए कुछ sorting values चाहिए तो हम यह सब data हम अपने data block में clear करते है और इसको हम program में अपने जरुट की हिज़ाब से यूज करते है तो DB यूज करने का और एक फायदा है कि हम memory को separate out कर सकते है suppose हमारा program में auto, manual या safety के कुछ logic से है तो हम auto को लगने वाले जो memory है हम अलग DB मेंज बना सकते है manual logic के लिए लगने वाले ये memory हम अलग DB में बना सकते है तो इस तरह से हम इसको separate out कर सकते है instant DB जो है वो automatically create होता है जब हम SD को call करते है तो जो static memory SD का है वो इसी DB में store रहता है इसकी के साथ उसका temporary temporary memory तो नहीं दिखता उसके input output जो है वो भी इस DB में दिख जाता है stream function जो है वो thematic के खुर के कुछ functions है जिसमें logic लिखा होगा जैसी ET on timer है या counters है तो यह जो standard logic है standard blocks है उनको SACC और SACB में लिखा जाता है और उसको हम directly access करके हमारे program में use कर सकते है utility याने user data type सेची की integer ये data type है जिसे user खुद create करता है और अपने ज़रुरत की हिसाब से इसको इसको इसक्तमार करता है suppose की मेरे program में hundred number of pumps है जिसका मुझे logic लिखना है हर एक pump के लिए अलग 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 डिख सकते है या फिर आप एक pump का एक basic logic बना के उसमें एक user defined data type कर सकते है उस data type में start के लिए एक data type होगा stop के लिए बुलियन होगा for reset के लिए बुलियन होगा उमर से के लिए बुलियन होगा अपको आपकी इसमें speed reference देते है तो उसमें एक floating point का होगा तो ये combine तब मेला के हमने ये user data type create कर सकते है और वो user data type हम के लिए call करेंगे तो फिर हर एक point में assign करेंगे तो ये automatically start stop event ये सब आ जाएंगे तो जहां पर हम देख सकते हैं हमने ob, fb, fc, db ये basic structures create किये है तो next वीडियो से हम इसका basic instruction का programming start करेंगे जैसे की bit logic instruction है उसके साथ हम start करेंगे और उनका use case is perfect specific sample programming से हम इसको देखेंगे Thank you guys for watching this video और अगर आप मेरी channel पर नहीं है तो प्लीज इसको subscribe कीजे और अपने दोस्ते के साथ भी share कीजे Thank you